Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम सिलाई कोर्स में सीखेंगे सिंपल फ्रॉक ड्राफ्टिंग। हम यहाँ पर सिंपल फ्रॉक की ड्राफ्टिंग प्लस theory सीखेंगे। ये टू ईयर बेबी गर्ल का ड्राफ्टिंग मॉडल है। ये वीडियो दो पार्ट में आने वाला है। फर्स्ट पार्ट में हम सिंपल फ्रॉक की ड्राफ्टिंग करेंगे और इसके सेकेंड वाले पार्ट में हम फ्रॉक की कटिंग प्लस स्टिचिंग करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ theory देख लेते हैं कि किस तरह से आपको theory नोट करनी है और किस तरह से आपको यहाँ पर मेज़रमेंट लिखना है। तो सबसे पहले है ये two year baby frock girl frock है, तो आप इस तरह से हेडिंग डाल लीजिए, simple frock drafting plus theory two year baby girl frock model. इस तरह से आप यहाँ पर ऐसी हेडिंग डाल लीजिए। और सबसे पहले हम यहाँ पर आ जाती है हमारी फुल लेंथ। हमारी फ्रॉक की फुल लेंथ, फुल लंबाई कितनी रखनी है हमें, ट्वेंटी टू इंच। देखिए मैं यहाँ पर मेज़रमेंट बता बता रही हूँ। इसके साथ ही जो हम इसमें मार्जिन लेंगे वो भी यहाँ कोष्टक में मैंने लिख दिया है। तो इस तरह से आप इसे पूरा नोट करें। हमारी जो फुल लेंथ है वो ट्वेंटी टू इंच है। इसके बाद हमारा चेस्ट, चेस्ट हमारा है ट्वेंटी इंच। इसके बाद हमारी पेटी आ जाती है। देखिए ये फ्रॉक हम दो पार्ट में बनाएंगे, नीचे का घेरा हम अलग कट करेंगे और ऊपर की जो पेटी टॉप पार्ट होता है वो अलग कट करेंगे। तो जो हमारी पेटी या टॉप की लंबाई है वो आठ इंच रहेगी। कमर वेस्ट हमारी है अठारह इंच। शोल्डर, शोल्डर हमारा है फोर पॉइंट फाइव इंच, साढ़े चार इंच शोल्डर। आर्म होल हमारा आ जाता है चार इंच। और घेरे की लंबाई देखिए यहाँ पर टॉप हम अलग कट करेंगे और नीचे जो फ्रॉक का घेरा होता है वो अलग कट करेंगे। तो उस घेरे की लंबाई कितनी रखनी है हमें, चौदह इंच। उस घेरे की लंबाई चौदह और चौड़ाई भी हम चौदह इंच रखेंगे। उसे हम इस तरह से स्क्वायर में देखिए इस तरह से स्क्वायर में हम जो हमारे घेरे की कटिंग करेंगे तो उसकी लंबाई और चौड़ाई हम दोनों चौदह इंच रखेंगे। अब देखिए इस तरह से आप यहाँ पर theory नोट कर लीजिए। इसके बाद हम आ जाते हैं इसकी ड्राफ्टिंग पर। अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा हो तो बाद में मैं एक, एक स्क्रीनशॉट डाल दूंगी, वहाँ जाकर आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए अब हम यहाँ पर ड्राफ्टिंग समझ लेते हैं। तो ड्राफ्टिंग के लिए सबसे पहले हमने यहाँ टॉप पार्ट की ड्राफ्टिंग की है। ये हमारा टॉप पार्ट है, ये हमारा टॉप पार्ट है और ये वाला हमारा बॉटम है, ये हमारा घेरा है या बॉटम। ठीक है, इस तरह से हमारे ये टॉप पार्ट और बॉटम की हमने अलग अलग ड्राफ्टिंग की है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट देख लेते हैं। टॉप पार्ट के लिए हम कपड़े को चार भाग में इस तरह से फोल्ड करेंगे। हम किसी भी कपड़े की कटिंग करेंगे तो उससे फोर फोल्ड कर कर ही कटिंग करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमें कपड़े को चार भाग में फोल्ड करना है। तो इस तरह से भी आप यहाँ पर ड्राफ्ट बनाइएगा। यहाँ पर हमने कपड़े को मान लीजिए हमारा ये कपड़ा चार भाग में फोल्ड है। अब हम जो फोल्डेड साइड होती है उधर से हम नेक निकालते हैं और जो हमारी खुला हुआ भाग रहता है, जो ओपन साइड रहती है, उससे हम आर्म होल निकालते हैं। हमेशा ये ध्यान रखिए, अगर जो जो हमारी चारों फोल्ड साइड है, बंद वाले भाग की साइड, कपड़े के बंद भाग की साइड हम नेक निकालते हैं और खुले वाले भाग की साइड हम आर्म होल निकालते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम खुले वाले भाग की तरफ से शोल्डर का निशान लगाएंगे और शोल्डर से ही हम नेक निकालते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर शोल्डर का इस तरह से आड़े में हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर का निशान हमने यहाँ लगाया साढ़े चार इंच पर, फोर पॉइंट फाइव इंच पर हमने इस तरह चौड़ाई में शोल्डर का निशान लगा लिया। अब शोल्डर का निशान लगाने के बाद हम इसमें आर्म होल का निशान लगाएंगे। जो हमने शोल्डर का निशान लगाया उसी में से हमें नेक विड्थ भी निकालना है। तो इसमें टू इंच की हम नेक विड्थ निकालेंगे। टू इंच की हम यहाँ पर नेक विड्थ निकालेंगे। टू इंच चौड़ा और तीन इंच हम लंबा, दो इंच गले की चौड़ाई दो इंच और जो लंबाई होगी वो तीन इंच होगी। ज़्यादा बड़ा गला हमें नहीं रखना है। इसके बाद आ जाते हैं हम हमारे आर्म होल पर। तो इस तरह से जहां हमने इस तरह चौड़ाई में शोल्डर का निशान लगाया था वहाँ खुले भाग की तरफ हमें लंबाई में आर्म होल का निशान लगाना। आर्म होल या हम इसे तीरा भी कहते हैं। तो देखिए इस तरह से हम लंबाई में यहाँ पर साढ़े चार इंच का, चार या साढ़े चार इंच का हम यहाँ पर आर्म होल का निशान लगाएंगे। आर्म होल का निशान इस तरह लंबाई में लगाने के बाद हम इन दोनों निशानों को इस तरह से मिला देंगे। अब आ जाता है हमने यहाँ पर हमारे शोल्डर और नेक का प्लस आर्म होल का यहाँ पर हमने निशान लगा लिया। अब इसके बाद आ जाता है हमारा चेस्ट। तो चूल्हे आर्म होल हमारा ख़त्म होगा वहाँ से हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो ये वाला जो निशान होगा हमारा ये चेस्ट का निशान होगा। इस तरह आड़े में हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो चेस्ट हमारे यहाँ है बीस इंच, तो बीस इंच का हमें चौथा भाग, चेस्ट का चौथा भाग प्लस वन पॉइंट फाइव इंच, चेस्ट का चौथा भाग, वन फोर्थ भाग कितना होगा, बीस का हम चौथा भाग निकालेंगे तो पाँच इंच आएगा। पाँच इंच में हम प्लस करेंगे डेढ़ इंच, डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन रख रहे हैं यहाँ पर। तो जो हमारा चेस्ट हो जाएगा वो टोटल हो जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव इंच। देखिए साढ़े छः इंच का हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। जो भी हमारे चेस्ट यहाँ पर ट्वेंटी इंच है तो उसका चौथा भाग प्लस वन पॉइंट फाइव इंच यानी कि साढ़े छः इंच, यानी कि साढ़े छः इंच पर यहाँ पर हम निशान लगाएंगे। देखिए ये हमारा चेस्ट का निशान हो गया। अब इसके बाद हमने जो टॉप की लंबाई है, जो टॉप की लंबाई हमने ली है वो है एट इंच। देखिए यहाँ पेटी की हमारी लंबाई कितनी है, एट इंच है। तो इसके बाद ये जो हमारी लंबाई है यहाँ पर हम कमर का निशान लगाएंगे। पेटी की पूरी लंबाई हमें आठ इंच रखना है। अब हम यहाँ पर हमने चेस्ट का निशान लगा लिया है और यहाँ पर एंड जहाँ हमारी पेटी की लंबाई ख़त्म होती है वहाँ पर हम इस तरह से कमर का निशान लगाएंगे। यहाँ हमारा कमर का निशान आएगा। तो कमर हमारी है अठारह इंच। तो कमर का भी हम चौथा भाग प्लस डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे। यहाँ कमर का चौथा भाग, हमारी कमर यहाँ अठारह इंच है तो उसका चौथा भाग हो गया साढ़े चार इंच और इसमें हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे तो जो हमारी कमर का निशान लगाएंगे वो हम छः इंच का कमर का निशान लगाएंगे। देखिए इस तरह से कमर का निशान हमें छः इंच का लगाना है। देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर हमारे पेटी की लंबाई आठ इंच, नेक हमारा है चौड़ाई में दो इंच और लंबाई में हमारा नेक है तीन इंच। इसके बाद शोल्डर, हमारा शोल्डर आ जाता है साढ़े चार इंच, आर्म होल हमारा चार इंच या साढ़े चार इंच, चार या साढ़े चार इंच आप यहाँ पर आर्म होल रख सकते हैं। इसके बाद आ जाता है हमारा चेस्ट, तो चेस्ट हमारा रहेगा साढ़े छः इंच। इसके बाद आ जाती है हमारी कमर, तो कमर हमारी यहाँ पर रहेगी छः इंच। ये हमारा सिंपल फ्रॉक का टॉप यानी पेटी की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसी तरह अब इसके बाद हम नीचे घेरा तैयार करेंगे। जो हमारी फ्रॉक की फुल लंबाई है वो ट्वेंटी टू इंच है, तो हमने पेटी की लंबाई आठ इंच रखी है। अब इसके बाद हम चौदह इंच हमारी फ्रॉक की जो घेरा है उसकी लंबाई रखेंगे, तो हमारी फुल लेंथ जो फ्रॉक की है वो एट प्लस चौदह यानी ट्वेंटी टू इंच आ जाएगी। अब देखिए यहाँ पर हमें जो कपड़ा है वो टू फोल्ड रखना है। ऊपर हम पेटी में हमने फोर फोल्ड कपड़ा रखा था, कपड़े को चार भाग में फोल्ड कर कर रखा था, पर जब हम बॉटम की कटिंग करेंगे तो इसमें हमें टू फोल्ड कपड़ा रखना है। तो टू फोल्ड कपड़ा रखने के बाद हम इसमें लंबाई जो है हमारे बॉटम की लंबाई चौदह इंच रहेगी और जो घेरे की लंबाई है वो रहेगी चौदह इंच और चौड़ाई भी चौदह इंच। इस तरह से आप लिख लीजिए, यहाँ पर लंबाई और चौड़ाई हमें चौदह इंच रखनी है, तो ये टू फोल्ड रहेगा। तो इस तरह से आपको इसमें स्क्वायर ही काटना है, इसमें किसी तरह की कोई कटिंग नहीं करनी है, आपको सिर्फ लंबाई और चौड़ाई में इसे इस तरह से काट लेना है। हमें लंबाई और जो चौड़ाई है वो एक जैसी रखनी है, बस हमें कपड़े को टू फोल्ड में रखकर कटिंग करना है। तो देखिए इस तरह से हमारे यहाँ पर ड्राफ्टिंग और theory कंप्लीट हो चुकी है। ये हमारे टू ईयर बेबी के लिए ड्राफ्टिंग थी। इसके बाद मैं आपको फोर ईयर सिक्स ईयर सभी के मॉडल का इस तरह से ड्राफ्टिंग का वीडियो अपलोड करती रहूँगी। अगर आपको मेरा video pasand aaya तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.